तो जो अटकले लगाई जा रही थी उन तमाम अटकलों को दरकिनार करते हुए मुखमंतरी हेमंत सुरेन जो है अपने पूरी कॉर्केट के साथ जैसे कि वह पहुंचते हैं वह जो है वह महारा मुराबादी जो बापुवाटी का है वहाँ चुकी आज राश्कृता महादमा पहुंचे थे और अब जो है दो फर को मुखमंतरी हमंत सुरेन पहुंचे है उससे पहले तमाम जितने भी विधायक मंतरी है वह पहुंच चुके हैं बापुवाटी का आप देख रहे हैं तस्वीरों में कि किस तरिके से सुरक्षा की व्योस्ताई टेज है और उसके बाद जो कल से ही जो अटकले लगाई जा रही थे मुखमंतरी हमंसरेन को लेकर ये सिट्री एसपी को देख रहे हैं आप तस्वीरों में एडियम लॉय और डीसी एसपी डीसपी को आप तस्वीरों में देख रहे हैं और ये देखिए कॉरकेट जो होता है मुखमंतरी हमंसरेन के गाड़ी से पहले जो है तमाम कॉर्केट आप देख रहे हैं काफिला चुकि जो है काफी राजनितिक बयान बाजी चल रही थी यहां तक की अर्गोडा थाना में फायर भी जो है गुमसुदगी को लेकर जो है बावुलालमरेंडी जो भाजपा के पुर्व मुकमंत्री राच की आप तस्विर देख रहे हैं और आप देखिए यह मुकमंत्री एहमन सुरें को आप तस्विरों देख रहे हैं जो आप देख रहे हैं गुन्हाम अहम Finland मीयर को देख रहे हैं और दोनों साथ साथ पहुंचे हैं बापू-वाट का सरधा स्रधास मन अरपित करने के लिए आप देख रहे हैं राज श्ठाकूर जो पर्देश अच्छा है वह है और और वह आगे देखिए कि किस तरीके से जो है आगे जाने आते हुए आगे देखिए कि अदर जा चुके है जो होता है वह टोपी पहन के सब्सक्राइब के साथ कॉंग्रेस की विधायक और मंद्री आलम्गिर आलम्गिर पहुचे तु मुझार निकल रहे हैं बाफु वाटिका से आप देखिए आगे-आगे तमाम जितने भी विधायक है मंतरी हैं बिनोध पां राची के सिनियर रश्पी को आप देख रहे हैं परसासन बेवस्था एडियम लाइंड ओर तो आप देख रहे हैं डियस्पी जो राच इस्टी डियस्पी है और तमाम जो है पिछले कुछ दिनों से सुरक्षा बेवस्था पुख्ता करने को लेकर बार बार दिसा करते हुए आप तस्वीरों देखिए किस तरीके से जो है सभी हाथ हिला कर जो है वादा दिन कर रहे हैं कॉंग्रेस के जो प्रभारी हैं गुलाम एहमद मीर परदीप यादव जो बिधायक है कॉंग्रेस के और अब यहां पर सुर्दासुमन अर्पित करने के बाद जो है है आफ देख रहें किस तरीके से जो है तमाम जितने भी मंत्रीय हैं विधायक है सब यह खाप तस्वीर से देख रहें है पाक बाइसा के बाइसा को पीडिया तो टोड़ा सने लगाना है अनुब ये तो पूरा सकता पक्षिहां उनके इस मूर्ती पर अलर्पन कर रहा है हमें गर्व हैं यह ऐसे लोग हमारे बीच में जन्में और हमें मानतर्शन दिया जिनके कद्मों पर हम इने देश दुनिया भी इनके अचार विचार का अनुपरन करती है हम सब निश्चित रूप से इसके लिए संकल्पित हैं कि महात्मा गांदी जी के विचार दबे नहीं और जिस तरीके से अजादी से लेकर आज तक उनको याद किया जाता है उनके विचारों को आगे बढ़ाए जाता है हम सब मिलकर उनके पच्चिनों पर चलने का संकल्पिते हैं मंत्री हेमन सोरें ने भाजपा द्वारा लगाई जा रहा है तमाम आरोप लगाना उनका काम है कहने दीजिए पर देखा कि तमाम जितने भी सारे चार बज़े प्रेस बारता रखा गया है वहां उसकी बात जो है आप ददा को देख रहे हैं जो आप सनाप न्यूज चलवा रहे थे आप लोगों को सुत्रों के हवाले से और मुख्वीरों के हवाले से कि मुख्य मंत्री लापता है मुख्य मंत्री जारखन के हर रहने वाले व्यक्ति के दिल में है वो उन लोगों का भरम तोड़ दिया जो आप मुख्य मंत्री मंसरन का यहां से जो है बाहर की ओःयर णिकल रहा है और आप देखिए हेती लोगा है मैट हिलाते हुए सबी कावधान करते हुए बाहर से उन्ह Venezic9 को2 तरह कोई भी खत्रह नहीं है सरकार पर कि उन्हेंने कहा है कि किसी भी तरह का खत्रा सरकार पर नहीं है अब यहां कॉंग्रेस की जो परभारी है उनको देख रहे हैं आप आज के बाद से सरकार का खाली है तो यह रहेगी और यह चले इसको जनता ने पांच साल के लिए अपना समर्थन दिया और पांच साल में एक साल बाकी है सरकार को काम करने का अब उसमें जो शडियंत्र किये जा रहे हैं कि सरकार को को डिस्टैबलाइज करना लोगों के समर्थन को लोगों के दिये हुए वोट को डिस्टर्ब करना यह जारखन की लोग बहतर समझ रहे हैं कि हमने जो नुमाइंदे चुने हैं हमने जो सरकार चुनी है पांच साल के लिए उसको डिस्टैबलाइज करने की कोशिश की जा र तो उससे हमें फर्क नहीं पड़ने वाले हम अच्छा काम कर रहे थो और आगे भी पूरी ताकत से काम करें लेकिन आप आप आपने बोला खेला बाकी है अब कौन खेला बाकी सब ठीक है आप तो आप देख सकते हैं यहां क्या मुपंती से आप मिली लिए मुपंती जी सही सल अब तो आप मिडिया वाले जाके मिलिये और बताइए सबसे पहले जूदेगा उसको मिलेगा गाराजार रुप्या राम जी आगे हैं इसके लिए खुछी हैं सबको सीता माता के बारे में कुछ बताईए का बात बहुत बजार में बहुत चर्चा हो रहा है हमारी रामी इतना मजबूत है तो अभी सिधा माता की बारी नहीं है अभी रामी जी है राम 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 जी परकट हो गए आगे कि राजमीति का रही आगे क्या कुछ रहे हैं इस तरीके से दो दिन में महौल बनाई कि सीम ना पता है कराज के आप लोगों नहीं सब राजितिक में इस तरह की हरकत बीजेपी के द्वारा ये समसार करने वाली है बीजेपी को मजबूत राजितिक करने चाहिए है जनता में इसका गलत असर गया है तो कल से ही जो चर्चाएं चल रही थी मुखमंत्रे हमन सुरेण को लेकर उन तमाम अटकलों को दरकिनार करते हुए आप तस्वीरे देख रहे हैं राजदानेराची के मौरावादी मैदान से सटे हुए जो बाप वाटिका है वहाँ पर पहुंचे है मुखमंत्रे हमन सुर करा देते हुए उन्होंने सभी बातों को रखा है यहां संबोधित भी मीडिया को किया और सभी चीजों को जो है उन पर जो है मुस्खुराते हुए जबाब दिया है क्या लाइव लगतार के वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बिल आइकोन को दबाना न भू करें संब्सक्राइबकोन को जो टूले रहा है है